हेलो बच्चों, BioChem with VisHal में आपका स्वागत है। हम लोग क्लास इलेवेंथ का फर्स्ट चैप्टर Living World, जीव जगत पढ़ रहे थे, है कि नहीं? हम लोगों ने इसके पहले इसका एक वीडियो पढ़ लिया है जिसमें हम लोग पढ़े थे कि बायोलॉजी क्या है, कितने पार्ट में बटा है, कौन फादर है और लिविंग नॉन लिविंग के बीच क्या डिफरेंस है। और साथ ही साथ ये भी पढ़ा था कि लिविंग का क्या-क्या कैरेक्टर है। ठीक, अब हम इसका नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे बायोडाइवर्सिटी इन Living World, जीव जगत में विविधता। ठीक, क्या पढ़ेंगे? जीव जगत में विविधता। ठीक, तो इसके पहले हम अपना वीडियो स्टार्ट करें, आप सभी लोग जितने लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ जाकर के चैनल, चैनल को सब्सक्राइब कर दे रेड वाला बटन दबाकर, और बेल आइकन को भी दबा दे, जिससे हम जब जब वीडियो डालें आपको पता चलता रहे, और ख़ुद भी पढ़ें और अपने सभी फ्रेंड को भी बताएं जिससे सबका फ़ायदा हो। ठीक है, तो आइए हम लोग च-, चलते हैं लेक्चर टू पर, बायोडाइवर्सिटी इन Living World. इसकी हिंदी होती है जीव जगत में विविधता। देखो अब समझो मेरी बात, क्या होता है ये समझो। देखो हम अपने आसपास देखते हैं तो हम लोग cow, dog, buffalo, hen, lion, tiger, ये सब की सब चीज़ें देखते हैं कि नहीं देखते हैं। ह्यूमन, कितने तरीके के प्लांट्स देखते हैं, कितने तरीके के एनिमल्स देखते हैं, हर एक देखते हैं कि नहीं। तो अगर हम मान ले कि जैसे काऊ को वन मान ले, टोटल काऊ को, और ह्यूमन को टू मान ले, ऐसा नहीं काउंट करना है कि इसी में एक ऐसे कि ह्यूमन ए टू, फिर ह्यूमन थ्री, ह्यूमन की हमारे पापा, हमारी मम्मी, हमारी दादी, चाची, ऐसे नहीं, पूरा ह्यूमन को मानना है। तो काऊ हो गया, ह्यूमन हो गया, और लायन हो गया, मैंगो हो गया, नीम हो गया, है कि नहीं, और इंसेक्ट कॉकरोच हो गया। तो इस तरीके से अगर हम देखें थ्री फोर फाइव सिक्स, तो इस अर्थ पे है ना, हम जहाँ रहते हैं, जहाँ और हमें रहना है, जहाँ हम अभी तक गए नहीं है, इस वहाँ तक इस पूरे अर्थ पे अगर हम देखें तो इस पूरे अर्थ पे वन पॉइंट सेवन मिलियन से लेकर के वन पॉइंट एट मिलियन तरीके के जीव जंतु यानी एनिमल और प्लांट प्रेजेंट है। यानी हमारा अर्थ, हमारी पृथ्वी इतनी बड़ी है कि उसके ऊपर वन पॉइंट सेवन से लेकर के वन पॉइंट एट मिलियन तक एनिमल और प्लांट प्रेजेंट है। अगर इसको बदल दे तो एक मिलियन में टेन लाख होता है, तो सेवनटीन लाख टू, अ, कितना हो जाएगा, एटीन लाख। सोच लीजिए। तो क्या कह रहे हैं, यानी हमारी पृथ्वी अपने आप में एक बहुत ही बड़ी है, इसके ऊपर सेवनटीन टू एटीन लाख तरीके के एनिमल और प्लांट पाए जाते हैं। तो और यही जो सेवनटीन टू एटीन लाख तरीके के प्लांट और एनिमल पाए जाते हैं, इन्हीं के टोटल नंबर को बायोडाइवर्सिटी कहते हैं।
क्या कहते हैं? बायोडाइवर्सिटी। मतलब अर्थ पे, कहाँ? अर्थ पे प्रेजेंट इतने अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की टोटल जो वैरायटी है, टोटल जो स्पीसीज है, कुल जो जातियां हैं, उसे ही हम क्या कहते हैं? बायोडाइवर्सिटी। मतलब कि हिंदी में बोले तो पृथ्वी पर उपस्थित अलग अलग तरीके के इन कुल जातियों के समूह को हम क्या कहते हैं? बायोडाइवर्सिटी, जैव विविधता। यानी टोटल एनिमल और प्लांट जितना भी इस अर्थ पे प्रेजेंट है, टोटल को जोड़ दिया जाए तो बायोडाइवर्सिटी या जैव विविधता बनता है। तो समझ गए? यानी हमारे आसपास पृथ्वी पर ये जितने भी तरीके के एनिमल और प्लांट है, हर एक को हम ऐड कर दें, मिला दें, तो जो बनेगा उसी को बायोडाइवर्सिटी कहेंगे। बायोडाइवर्सिटी में हम, आप, हर एक लोग, चाहे जितना प्लांट है चाहे जितना एनिमल है, सब के सब आ जाएंगे। ठीक, तो अब हम समझ गए कि बायोडाइवर्सिटी Living World, यानी इस पृथ्वी पर बहुत ही अधिक तरीके की बायोडाइवर्सिटी है, इतना कि आप हर एक को जान, समझ, पढ़ नहीं पाएंगे। ठीक, तो अब बात करते हैं हम आगे की इस बायोडाइवर्सिटी के होने से क्या मतलब, क्या चेंजेस है, क्या हमको फ़ायदा है, क्या करना हमको है बायोडाइवर्सिटी का। तो अब चलते हैं हम आगे, आइए देखिए अब हम क्या कह रहे हैं कि अर्थ पर बायोडाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा है, हर एक अलग-अलग तरीके के हैं। तो अब वो चाहे आपका काऊ हो, डॉग हो, या फिर मैंगो हो, लॉयन हो, है कि नहीं, सब। तो इस अर्थ पे जो अलग-अलग तरीके की बायोडाइवर्सिटी है, इन सब को रूरल एरिया मतलब अपने अपने प्लेस पे, अपने अपने कंट्री में हर एक लोग अपना अलग-अलग नाम से जानते हैं। जैसे वो फ्रॉग हो, कोई भी हो, हर एक को हम लोग क्या कहते हैं, इसको अपने कॉमन नेम से जानते हैं। हम लोग फ्रॉग को मेंढक कहते हैं, इसको गाय कहते हैं, और आप यही अमेरिका में चले जाइए तो इसको फ्रॉग कहते हैं, इसको काऊ कहते हैं। क्या पता रूस में जाने के बाद, जापान में जाने के बाद इसको कुछ और कहते हो, इसको कुछ और कहते हो। मतलब एक ही एनिमल्स का, एक ही प्लांट का अलग-अलग कंट्री में, अलग-अलग प्लेस पे अलग-अलग नाम है। तो अगर हमें स्टडी करना है तो अगर एक ही चीज़ को हर एक लोग अलग-अलग नाम से जानेंगे तो उसके बारे में समझने पढ़ने में हमें प्रॉब्लम या दिक्कत नहीं आएगी? आएगी। तो क्या कोई एक ऐसा तरीका होना चाहिए ना कि किसी एक का, किसी एक का एक नाम दे और इसको पूरा वर्ल्ड जाने, कि इस पूरे वर्ल्ड में किसी भी कंट्री में अगर हम जा कर के डॉग बोले तो सब समझ जाए कि हम क्या कह रहे हैं। कि पता चला हम यहाँ अपने देश में कुत्ता बोल रहे हैं, किसको कुत्ता बोलते हैं ना, इसको हम यहाँ कुत्ता बोल रहे हैं। इंग्लैंड में गए कहें कुत्ता है यहाँ क्या, तो उनको पते नहीं। जापान में गए पता नहीं, अमेरिका में गए पता ही नहीं, तो फिर दिक्कत नहीं हो जाएगा? बहुत दिक्कत हो जाएगा। तो क्या हुआ था ना कि जब बायोडाइवर्सिटी लोग देख लिए कि इतना अलग-अलग तरीके के पेड़ पौधे जीव जंतु इस पृथ्वी पर प्रेजेंट है, अर्थ पर हैं, तो देखे कि इन सब को अलग-अलग जगह पे अलग-अलग नेम से बुला रहे थे। तो जब अलग-अलग नेम से बुला रहे थे ना, तो एक कंट्री वाले को दूसरे कंट्री की भाषा, लैंग्वेज समझने में बहुत डिफिकल्ट होता था। यहाँ का लोग वहाँ का नहीं समझ पाते थे, वहाँ का लोग यहाँ का नहीं समझ पाते थे। तो ये कहा गया क्यों न हम इन सभी को, इन सभी को हर एक को एक फिक्स नेम दे, एक ऐसा नाम दे जिसको कि पूरा वर्ल्ड जाने। अगर हम डॉग को कहीं पर भी जा करके उस नाम से बुलाएं तो चाहे वो अमेरिका हो, चाहे रूस हो, चाहे जापान हो, चाहे इंग्लैंड हो, उसको उसी नाम से जाने, है कि नहीं। तो हर एक कंट्री को हर एक एनिमल हर और हर एक प्लांट को पढ़ने में आसानी हो जाए, इसलिए इन सभी का क्या किया गया, नॉमनक्लेचर किया गया। क्या किया गया, नॉमन नॉमनक्लेचर किया गया या फिर नामकरण किया गया। तुम्हारा होता है ना स्कूल का नाम, घर का नाम, ये सब, तो नॉमनक्लेचर किया गया। अगर आपसे पूछा जाए कि एनिमल या प्लांट का नॉमनक्लेचर क्यों किया गया, तो क्या कहोगे, क्योंकि हर एनिमल या प्लांट को हर एक अलग-अलग जगह पर अलग-अलग नाम से जानते थे, जिससे कि लोगों को उनके बारे में जानना समझना काफ़ी डिफिकल्ट होता था। इसलिए कहा गया कि हर एक एनिमल को एक ऐसा नाम दिया जाए जिससे कि उसे पूरा वर्ल्ड जाने, और इसीलिए क्या किया गया, नॉमनक्लेचर किया गया। ठीक, अब नॉमनक्लेचर में यानी नामकरण का मतलब क्या होता है, नॉमनक्लेचर, अर्थ पे, पृथ्वी पर उपस्थित हर एक एनिमल और प्लांट के नाम लिखने को, उसको एक फिक्स नाम देने को ही क्या कहते हैं, नॉमनक्लेचर। क्लियर है। बायोडायवर्सिटी किसे कह रहे थे, पृथ्वी पर प्रेजेंट हर एनिमल और प्लांट के टोटल नंबर को हम बायोडायवर्सिटी कह रहे थे। और नॉमनक्लेचर क्या कह रहे हैं कि हर एनिमल और प्लांट को जो एक फिक्स नेम देते हैं, उसी नेम देने के पैटर्न को, उसी नेम देने के तरीके को क्या कहते हैं, नॉमनक्लेचर कहते हैं। अब ये दो तरीके से होता है, एनिमल का अलग तरीके से नाम दिया जाता है, प्लांट को अलग तरीके से नाम दिया जाता है। और इसको नाम देने के लिए कई सारे संस्था, इंस्टीट्यूट है। अब हमें उन इंस्टीट्यूट के बारे में थोड़ा सा जानना होगा कि कौन किसे नाम देता है। आइए देखते हैं कि कौन किसे नाम देता है। तो हमें इस स्टडी में आसानी हो जाए इसलिए हम लोगों ने क्या कर दिया, हम लोगों ने एनिमल और प्लांट का नॉमनक्लेचर कर दिया। क्या कर दिया, नॉमनक्लेचर कर दिया, नामकरण कर दिया। अब नॉमनक्लेचर दो तरीके से होता है। पहला होता है प्लांट का, जो कि बॉटनी में आता है, है कि नहीं, हम बताए थे कल अगले नेक्स्ट वीडियो में, इसके पिछले वाले बॉटनी का था। दूसरा नॉमनक्लेचर होता है जूलॉजी का, एनिमल का, एनिमल का, जो कि जूलॉजी में आता है।
ठीक, तो नॉमेनक्लेचर जो समझने के लिए हम हर एक के बारे में आसानी से समझ ले, इसके लिए जो नॉमेनक्लेचर हुआ वो कितने तरीके से हुआ? दो तरीके से हुआ। पहला एक प्लांट के लिए, बॉटनी के लिए कर दिया गया, और एक दूसरा जूलॉजी के लिए, एनिमल के लिए कर दिया गया। तो बॉटनी के लिए जो नॉमेनक्लेचर करते हैं वो एक संस्था होती है। उस संस्था का क्या नाम है? International code for zoological nomenclature, international code for botanical nomenclature, international code for botanical nomenclature. याद रखिएगा, आपसे अक्सर पूछेगा international code for botanical nomenclature पूछेगा। आईसीबीएन क्या है, ये एग्जाम में पूछा जाता है, और एंट्रेंस एग्जाम आप आगे ट्वेल्थ पास करके देंगे तो वहां भी पूछा जाएगा कि आईसीबीएन क्या है। तो क्या है? International code of botanical nomenclature. मतलब यह एक ऐसी संस्था है जो बॉटनी में यानी वनस्पति विज्ञान में प्रेजेंट हर एक प्लांट को नाम देने का काम करती है। क्या करती है? नाम देने का काम करती है। उसी तरह जूलॉजी की बात करें तो इसका होता है international, international code of zoological, zoological nomenclature. इसको क्या कहते हैं? देखो इंटरनेशनल I code of छोड़ दो जूलॉजिकल नॉमेनक्लेचर, ये बोला जाता है। तो याद रहे कि नॉमेनक्लेचर जो नामकरण किया गया था, जो नामकरण एनिमल और प्लांट को नया नया नाम दिया गया था, वो प्लांट को अलग तरीके से दिया गया था, एनिमल को अलग से दिया गया था। ठीक, तो प्लांट के लिए क्या था? International code of botanical nomenclature. यह एक ऐसी संस्था थी जो कि प्लांट को नाम देती थी, और दूसरा एनिमल के लिए international code of zoological nomenclature. देखो सारी चीजें सेम है, बस यहाँ बॉटनी है, देखो यहाँ जूलॉजी है, बाकी चीजें सेम है। इंटरनेशनल क्यों? क्योंकि ये वर्ल्ड के लेवल पे है, आपके कंट्री इंडिया के लेवल पे नहीं है, तो इसलिए इंटरनेशनल। तो याद रखिएगा कि बॉटनी में प्लांट का नाम इस इंस्टीट्यूट के द्वारा दिया जाता है, संस्था के द्वारा, और जूलॉजी में इस इंस्टीट्यूट के द्वारा दिया जाता है। तो ये दोनों पैटर्न था बॉटनी और जूलॉजी में नाम देने का। अब इन दोनों के नाम देने के लिए सबसे पहले एक्सपेरिमेंट, सबसे पहला ट्राई एक साइंटिस्ट ने किया था, जिसको हम कहते हैं कैरोलस लीनियस। क्या कहते हैं? कैरोलस लीनियस। उन्होंने ही सबसे पहले किसी भी एनिमल या फिर प्लांट का नॉमेनक्लेचर को बताया था। आइए देखते हैं कि कैरोलस लीनियस ने क्या कहा था। देखिए कैरोलस लीनियस, कौन भाई? कैरोलस लीनियस। देखिए ध्यान से समझिए, कैरोलस लीनियस यह इंपॉर्टेंट है। कैरोलस लीनियस यह ऐसे पहले साइंटिस्ट थे जिन्होंने नॉमेनक्लेचर को बताया था, नामकरण को बताया था, ये चीज़ बताया था कि आखिर किसी एनिमल या प्लांट का नॉमेनक्लेचर कैसे करेंगे, है ना। इन्होंने क्या बताया कि कहा कि किसी भी एनिमल या प्लांट का नॉमेनक्लेचर करते समय उसके नाम में दो चीज़ें होता है। पहला होता है आपका जीनस, पहला क्या होता है जीनस, और दूसरा होता है स्पीसीज। क्या होता है जीनस और स्पीसीज। आराम से समझ जाएंगे। जीनस को कहते हैं वंश, स्पीसीज को कहते हैं जाति, है ना। हम क्या कह रहे हैं, कैरोलस लीनियस यह वो पहले साइंटिस्ट हैं जिन्होंने सबसे पहले नॉमेनक्लेचर को, किसको, नॉमेनक्लेचर को, ये सब। तो हम क्या कह रहे थे कि कैरोलस लीनियस ये वो पहले साइंटिस्ट थे जिन्होंने सबसे पहले नॉमेनक्लेचर को, नामकरण को बताया था। ठीक, कैरोलस लीनियस ने कहा कि किसी भी चीज़ का, किसी भी एनिमल या प्लांट को ना उसका नेमिंग करते समय दो वर्ड यूज होता है, पहला जीनस, दूसरा स्पीसीज, यानी पहला वंश दूसरा जाति। और इसी दो वर्ड को यूज करने के लिए नॉमेनक्लेचर के इस टेक्निक को एक नाम दे दिया था, और एक नाम उन्होंने क्या दिया था, Binomial Nomenclature. Binomial Nomenclature याद रखिएगा। तो आपको हमने क्या कहा, हमने बताया कि हर एक एनिमल को हम हर कंट्री में एक ही नाम से जान सके, इसलिए हम उसका क्या करते हैं, नॉमेनक्लेचर, नामकरण करते हैं। और नॉमेनक्लेचर बॉटनी में किससे होता है, international code for botanical nomenclature. Zoology में किससे होता है, international code for zoological nomenclature. ठीक, ये सब तो होता, लेकिन सबसे पहले नॉमेनक्लेचर को किसने बताया था, कैरोलस लीनियस ने। और कैरोलस लीनियस ने सबसे पहले, ये एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने बताया था नॉमेनक्लेचर। इन्होंने कहा किसी भी एनिमल का नॉमेनक्लेचर करते समय, नामकरण करते समय दो वर्ड यूज होता है, पहला जीनस, दूसरा स्पीसीज। ठीक, तो इसलिए दो वर्ड को यूज करने की वजह से कैरोलस के इस नॉमेनक्लेचर के टेक्निक को क्या कहते हैं, Binomial Nomenclature. इसका हिंदी होता है द्विनाम पद्धति। कौन सा, द्विनाम पद्धति।
क्यों द्विनाम? देखो क्लियर है, द्वि यानी दो ठो है, इसलिए। तो पूछा जाए कि Binomial Nomenclature, कहेगा कि Binomial Nomenclature किसने दिया, तो किसने कहेंगे? लीनियस ने, कैरोलस लीनियस ने, या फिर फादर ऑफ, ये इंपॉर्टेंट है, फादर ऑफ Binomial Nomenclature कौन है भाई? लीनियस है। याद रखिएगा कि Binomial Nomenclature के फादर लीनियस है। इन्होंने ही बताया कि किसी भी एनिमल्स या प्लांट्स का नॉमेनक्लेचर करते समय दो वर्ड जीनस और स्पीसीज यूज किया जाता है। अब आइए हम आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाते हैं कि किस तरीके से एग्जाम्पल के थ्रू यूज कर रहे हैं हम। देखिए, देखिए जैसे मैंगो है, क्या है भाई? मैंगो। मैंगो का जूलॉजिकल नेम होगा कि बॉटनिकल? तो बताओ मैंगो क्या है? प्लांट, तो किसमें आएगा? बॉटनी में, इसलिए बॉटनिकल नॉमेनक्लेचर होगा इसका, बॉटनिकल नेम होगा, याद रहे। एनिमल का कौन सा होता है? जूलॉजिकल नेम, और प्लांट का कौन सा होता है? बॉटनिकल नेम, ठीक। एनिमल, अब इसका मैंगो का बॉटनिकल नेम क्या है? मैंजीफेरा इंडिका, मैंजीफेरा इंडिका। अब आराम से समझिए, देखिए अब हम क्या करें, मैंगो का बॉटनिकल नेम है मैजीफेरा इंडिका, और ये कैसे है? ये पहला वर्ड, ये क्या है? ये जीनस है, क्या है? जीनस है। और दूसरा वर्ड क्या है? स्पीसीज है, याद रखिए। देखिए हो गया ना। तो हम क्या कह रहे थे, यही था लीनियस कह रहा था, यही लीनियस कह रहे थे क्या कि किसी का भी नॉमेनक्लेचर में दो वर्ड यूज होता है, पहला जीनस, दूसरा स्पीसीज होता है, ठीक। तो अब इसी सिस्टम को क्या कहते हैं? Binomial Nomenclature, जिसको लीनियस ने दिया था। तो याद रहे लीनियस के Binomial Nomenclature में किसी भी प्लांट या एनिमल का नेम दो वर्ड से मिलकर के बना होता है, पहला होता है जीनस और दूसरा होता है स्पीसीज, याद रहे आपको, ठीक। अब इन दोनों को मिलाने पर तब उस प्लांट के या उस एनिमल का नॉमेनक्लेचर होता है, ठीक। तो बाई ये कौन सी सिस्टम है? बाइनोमियल यानी द्विनाम पद्धति है। इसके कुछ तरीके हैं, कुछ टेक्निक है, कुछ रूल है। तो अब हमें उस रूल को पढ़ना होगा, उस रूल को जानना होगा। Rule of rule of Binomial Nomenclature, ये काफी इंपॉर्टेंट है बोर्ड के बच्चों के लिए, इलेवेंथ के।
है ना, कि Binomial Nomenclature या द्विनाम पद्धति के क्या रूल हैं। इसके कई रूल है। देखिए पहला रूल कितना इजी है, कितना आसान है, क्या कि किसी भी एनिमल या प्लांट का नेम दो वर्ड से मिलकर के बना होता है। पहला होता है जीनस, दूसरा होता है स्पीसीज। ठीक, क्या कह रहे हैं, किसी भी प्लांट या एनिमल का नेम दो वर्ड से मिलकर के बना है, पहला है जीनस, दूसरा है स्पीसीज। कोई दिक्कत नहीं। अब देखिए इसका दूसरा पॉइंट क्या है कि किसी भी, जब हम किसी का भी नाम नॉमेनक्लेचर करते हैं, किसी भी एनिमल या प्लांट का नॉमेनक्लेचर करते हैं, तो हमेशा उसको लैटिन में लिखते हैं। किसमें लिखते हैं? लैटिन। ये एक लैंग्वेज है। क्या है ये? लैंग्वेज है। लैटिन में लिखते हैं मतलब थोड़ा सा तिरछा लिखते हैं। क्या लिखते हैं? थोड़ा सा तिरछा लिखते हैं। और इसलिए तिरछा लिखते हैं कि ये लिखा चाहे जिस लैंग्वेज में रहे, लेकिन इसका पता ये रहे, इसको आपको ये लैटिन से ही हुई है, इसलिए इसको हम हमेशा तिरछा लिखते हैं। हम सीधा लिख दिए हैं क्योंकि हम तिरछा लिख नहीं पाएंगे इसलिए। ठीक, अब तीसरा इसका रूल क्या होता है कि जीनस का पहला वर्ड बड़ा होता है और स्पीसीज का पहला लेटर छोटा होता है। याद रहे, जीनस का पहला लेटर क्या होता है? बड़ा होता है, और स्पीसीज का पहला लेटर क्या होता है? छोटा होता है। तो क्लियर हुआ? तो इस तरीके से ये नॉमेनक्लेचर का रूल है। अब देखिए अगर थोड़ा सा भी डाउट होता है तो एक बार हम आप लोगों को रिकॉल कर दे रहे हैं फिर से। हमने क्या कहा था? हमने कहा था इस पृथ्वी पर जितने तरीके के पेड़ पौधे, जीव जंतु, वनस्पति, प्लांट, एनिमल सब पाए जाते हैं, उसको हम क्या कहते हैं? बायोडाइवर्सिटी कहते हैं, जो टोटल 1.7 से 1.8 मिलियन तक है। ठीक, अब हर एक को अलग-अलग कंट्री में ये सब है क्या? लिविंग ही तो है, इन्हीं के तो कैरेक्टर था, respiration, digestion, nutrition, excretion, reproduction, sensitivity, सब तो इसी का कैरेक्टर था। तो ये जो एनिमल्स और प्लांट्स हैं इसको अलग-अलग प्लेस पे अलग-अलग कंट्री में अलग-अलग नाम से जानते हैं। तो काफ़ी कॉम्प्लिकेशन, काफ़ी दिक्कतें आती हैं लोगों को इनको समझने में, इनको जानने में कि आखिर बात किस चीज़ की हो रही है। तो इसलिए इन सभी का क्या, इन सभी का नॉमेनक्लेचर किया गया, नामकरण किया गया। क्यों? क्योंकि हम सभी को आसानी से जान सके, समझ सके कि किसकी बात कर रहे हैं, हम किसको जानना चाह रहे हैं, है कि नहीं, तो हम समझ सके, इसलिए इन सब का क्या किया गया, नॉमेनक्लेचर कर दिया गया। अब जब नॉमेनक्लेचर इन सभी का कर दिया गया तो करने के बाद किसके, बॉटनी में international code for botanical nomenclature के थ्रू किया गया, जूलॉजी में जूलॉजिकल नॉमेनक्लेचर के थ्रू किया गया। तो ये तो काफी बाद में आया, लेकिन सबसे पहले नॉमेनक्लेचर का सुझाव किसने दिया था? कैरोलस लीनियस ने दिया था, है ना। इसलिए उनको कहते हैं फादर ऑफ नॉमेनक्लेचर, यानी नामकरण का पिता। क्यों? क्योंकि उन्होंने ही सबसे पहले बताया था। और उन्होंने बताया, क्या बताया? उन्होंने बताया किसी भी एनिमल या प्लांट का नेम दो वर्ड से मिलकर के बना होता है, पहला जीनस, दूसरा स्पीसीज। इस दोनों को वजह से उनके नॉमेनक्लेचर को क्या कह दिया गया? Binomial nomenclature, द्विनाम पद्धति कह दिया गया। ठीक, तो फादर ऑफ Binomial Nomenclature कौन था? लीनियस थे। ठीक, अब उसके बाद हम क्या बोले? हम बोले कि Binomial Nomenclature इसके कुछ रूल होते हैं। अब इसके रूल क्या हैं? इसके रूल ये हैं कि पहला तो इसमें दो वर्ड से मिलकर के बना है, पहला जीनस, दूसरा स्पीसीज। और अगला क्या है कि इसको लैटिन में लिखते हैं। लैटिन में लिखा ही इसलिए जाता है क्योंकि आपको ये ल-, म, मानना पड़े, आप ये समझे कि इसकी ओरिजिन लैटिन से ही हुई है, उत्पत्ति लैटिन से हुई है, वास्तव में कहीं से भी हो। और तीसरा क्या था कि जीनस का पहला वर्ड बड़ा होता है, स्पीसीज का पहला वर्ड क्या होता है? छोटा होता है। ये Binomial Nomenclature का द्विनाम पद्धति का क्या है? रूल है। इसी तरह ह्यूमन का बॉटनी, ह्यूमन का जूलॉजिकल नेम होमो सेपियंस होता है, तो होमो क्या होगा भाई? जीनस। सेपियंस क्या होगा? स्पीसीज होगा। ठीक, तो इस तरीके से नॉमेनक्लेचर करने के बाद में, नॉमेनक्लेचर करने के बाद में लास्ट में ब्रैकेट में ऐसे थोड़ा सा नाम लिख दिया जाता है, जैसे लिन। ठीक, तो लिन क्यों लिखा गया? ये उस साइंटिस्ट के नाम का शॉर्टकट होता है, ये उस साइंटिस्ट का नाम होता है जिसने इस मैंगो को इसके बारे में एक्सप्लेन किया है, आम क्या है, कैसे है, इसके बारे में जिसने समझाया है उसका नाम आखिरी में छोटे से ब्रैकेट में लिख दिया जाता है। जैसे मैजीफेरा इंडिका लिन, तो ये लिन आपको ये बता रहा है कि इस मैजीफेरा इंडिका के बारे को सम-, में समझाने वाले, बताने वाले कौन थे? लिन थे। अब जाकर के हमारी बात समझे। अब चलो चलते हैं आगे। देखिए, अब हम लोगों ने सारे एनिमल्स और प्लांट्स का नॉमेनक्लेचर कर लिया, सीख लिया। ठीक, तो जो 1.7 मिलियन टू 1.8 मिलियन, मिलियन जो इतना नंबर में स्पीसीज है, वैरायटी है, और याद रहे हम कभी भी ह्यूमन को टोटल नहीं काउंट किए, ह्यूमन मतलब एक, काउ मतलब दो, डॉग मतलब तीन, ऐसे काउंट होता है। तो जो 1.7 टू 1.8 मिलियन स्पीसीज है, इन सब का नॉमेनक्लेचर तो आप कर लिए, ठीक है, चलिए नॉमेनक्लेचर कर लिए, ठीक, अब आप नॉमेनक्लेचर कर लिए, हर एक का नाम लिख लिए, अब उनको पढ़ेंगे कैसे? क्या आप 17 लाख से 18 लाख चीज़ों को याद रख पाएँगे? हर एक के बारे में अच्छे से नॉलेज रख पाएँगे? बताइए, आप अच्छे से हर एक को जान पाएँगे? नहीं जान सकते। तो अब सोचा गया कि जब हम लोगों ने इतना एनिमल और प्लांट है उन सभी का नॉमेनक्लेचर कर दिया, नाम दे दिया, तो अब हम इसको पढ़ें कैसे? वो कौन सा तरीका है जिसके थ्रू, जिसके जरिए हम इसको पढ़ करके आसानी से समझ ले? तो कहा गया कि इन सभी को पढ़ने के लिए आसान हो जाए, इसलिए इन सभी का क्लासिफिकेशन कर दीजिए। क्या कर दीजिए? क्लासिफिकेशन।
क्लासिफिकेशन। क्लासिफिकेशन का मतलब होता है वर्गीकरण। क्या होता है भाई? वर्गीकरण। वर्गीकरण का मतलब शॉर्टकट में बंटवारा होता है। मतलब इतने अधिक मात्रा में जो एनिमल और प्लांट है उन सभी को आसानी से हम पढ़ सके, इसलिए उन सभी का हमें क्या कर दिया गया? क्लासिफिकेशन। इसी का दूसरा नाम होता है टैक्सोनॉमी। ठीक, टैक्सोनॉमी यानी इसी को वर्गीकी कहते हैं। ठीक, तो याद रहे। तो हम क्या कह रहे हैं, और टैक्सोनॉमी के भी फादर कौन है? याद रखिएगा, फादर ऑफ टैक्सोनॉमी किसको कहते हैं? इसको भी लीनियस को कहते हैं। समझ में आ रहा है? लीनियस को कहते हैं, है ना। लीनियस को ही पूरा हम नाम लिख देते हैं। ठीक, तो याद रखिएगा। तो इतने अधिक मात्रा में जो एनिमल और प्लांट है उन सभी का नाम करने, नॉमेनक्लेचर करने के बाद हम सभी को आसानी से पढ़ ले, इसलिए उन सभी का नामकरण या फिर उस सभी का वर्गीकरण या फिर क्लासिफिकेशन कर दिया गया, बांट दिया गया, छोटे-छोटे पार्ट में बांट दिया गया, जिससे कि आपको पढ़ने में, जानने में क्या हो जाए, आसानी हो जाए, समझने में दिक्कत न हो। जैसे सपोज कीजिए, हम अभी बताते हैं, जैसे अगर अभी हम आपको काऊ, कैट और डॉग तीन को बोलते हैं, कौन? काऊ, कैट, डॉग। तो तीनों को आपको सुनते ही आपके माइंड में उनके इमेज आ गए होंगे। अच्छा काऊ, हाँ चार पैर होती है, अच्छा सफ़ेद कलर की होती है, दूध देती है, घास खाती है। अच्छा डॉग चार पैर होता है, भौंकता है, बार्किंग करता है और टहलता कूदता है, काटता है, हाँ। और अच्छा कैट बिल्ली है, म्याऊं म्याऊं करती है और साथ ही साथ दूध दूध पीती है, उछलती कूदती है, धीरे से आती है, धीरे से चली जाती है। तो आपके माइंड में ये सब क्या है? ये सब उसका कैरेक्टर ही तो आ रहा है, उसके प्रॉपर्टी, उसके विशेषताएं, उसकी चीज़ें तो आ रही हैं। तो इसी तरीके से हम लोगों ने क्या किया, पूरे के पूरे बायोलॉजी को, पूरे एनिमल और प्लांट को क्लासीफाई कर दिया, बांट दिया छोटे-छोटे टुकड़ों में कि हमें पढ़ने में आसानी हो जाए। और यही सबसे मेन वजह है, जब आपसे पूछा जाए कि क्लासिफिकेशन या टेक्सोनॉमी हमने क्यों किया, तो आपको आना चाहिए कि हमने क्लासिफिकेशन या टेक्सोनॉमी इसलिए किया कि हमको एनिमल और प्लांट हर एक को पढ़ने में क्या हो जाए, आसानी हो जाए। अब जैसे हम कहते हैं मैमल, क्या कहते हैं भाई? मैमल। मैमल्स, मैमल्स का मतलब होता है स्तनधारी, मतलब जो बच्चे को जन्म देता है। मैमल्स किसको कहते हैं? स्तनधारी, जो बच्चे को जन्म देता है और दूध पिलाता है, ठीक, उसको मैमल्स कहते हैं। इसमें ये मत समझना कि बस फीमेल आएगी, मेल फीमेल दोनों आएंगे, ठीक। तो अब मैमल्स की बात करते हैं, तो जैसे ही मैमल्स की बात करते हैं तो अब इसकी हम बात करें तो सबसे पहले हम कहेंगे मैमल्स, क्या इसमें ब्लड पाया जाता है? क्या पाया जाता है? ब्लड। अब हम गाय की बात कर रहे हैं, गाय में ब्लड है? हाँ है। भैंस में नहीं है क्या? है। काऊ में नहीं है क्या? है ना। तुम में नहीं है क्या? है। बताओ। और साथ ही साथ और दूसरा सोचो, और भी चीज़ें हैं, सोचो कि मान लो कोई भी देख लो, बैट्स, वेल, हम सब में है कि नहीं? तो हम मैमल्स, हमने बनाई कैटेगरी एक मैमल्स। अब इसमें हम पढ़ रहे हैं, इसमें ब्लड पाया जाता है, प्लस दूसरा ये बच्चे को जन्म देते हैं, तो क्या हर एक मैमल्स बच्चे को जन्म देते हैं कि नहीं देते हैं? तीसरा ये क्या करते हैं, लैक्टेशन, मदर अपने बच्चे को दूध पिलाती है, करते हैं कि नहीं करते हैं। साथ ही साथ और क्या करते हैं, हम ये कह रहे हैं कि इनके बॉडी का टेम्परेचर फिक्स होता है, फिक्स होता है कि नहीं? ये घर बना के रहते हैं, रहते हैं कि नहीं? हम कभी बोले कि हम गाय की बात कर रहे हैं कि भैंस की बात कर रहे हैं कि तुम्हारी बात कर रहे हैं कि किसकी बात कर रहे हैं? कभी नहीं ना बोले, तो हम तो बस मैमल को बोल रहे हैं। तो मतलब कि अगर इसीलिए हमको तो क्लासिफिकेशन किया गया कि अगर हम एक को पढ़ेंगे, मैमल्स को पढ़ेंगे, तो इसके अंदर आने वाले दस हज़ार या उससे ज़्यादा के बारे में हम जान जाएंगे। हम प्लांट को इसी तरह किसी और को पढ़ेंगे, रेप्टाइल्स को पढ़ेंगे, बर्ड्स को पढ़ेंगे, जो आपको पढ़ना है, तो हम पढ़ेंगे तो किसी एक को, पर उसमें आने वाले हजारों हजारों को समझ जाएंगे। तो ऐसे हमको 1.7 टू 1.8 मिलियन अलग अलग नहीं पढ़ना होगा। ये आप मत सोचिए कि आपको इलेवेंथ में ये पढ़ना है कि 1.7 मिलियन टू 8 मिलियन में क्या क्या है, वो सब नहीं पढ़ना है, वो सब पढ़ा नहीं जाता। बस आपको समझाया जा रहा है, आपको बताया जा रहा है कि कितना होता है और क्यों क्लासिफिकेशन करते हैं। ठीक, ये चैप्टर थोड़ा सा इंटरेस्टिंग नहीं है, लेकिन आप इंटरेस्टिंग बना सकते हैं। इस चैप्टर के बाद वाला चैप्टर सारे इंटरेस्टिंग है और मज़ा बहुत आएगा आपको पढ़ने में। ठीक है, पर हमसे जुड़े रहिए, इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो हमें आ, पढ़ने में, स्टडी करने में आसानी हो जाए, इसलिए हम इन सभी एनिमल और प्लांट्स का क्या कर दिए, क्लासिफिकेशन टेक्सोनॉमी कर दिए। तो पूछा जाए वर्गीकरण क्या है, तो क्या कहोगे कि एनिमल और प्लांट को छोटे-छोटे पार्ट में बांट देने को, क्लासीफाई कर देने को ही हम क्लासिफिकेशन कहते हैं। इसका डेफिनेशन आप लोग लिख लेंगे अपने कॉपी में, क्या कि एनिमल्स और प्लांट्स को छोटे-छोटे पार्ट में डिवाइड करने को, क्लासीफाई करने को ही हम क्या कहते हैं, वर्गीकरण या क्लासिफिकेशन करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि एनिमल और प्लांट्स के बारे में हमें पढ़ने में क्या हो जाए, आसानी हो जाए। ठीक, तो अब हम थोड़ा सा वर्गी क्लासिफिकेशन के बारे में थोड़ी सी और चीज़ों को जानेंगे, आइए देखते हैं। ठीक, तो क्लासिफिकेशन, क्लासिफिकेशन को हम क्या कहते हैं, टैक्सोनॉमी कहते हैं, टैक्सोनॉमी कहते हैं। ठीक, वर्गीकी कहते हैं। तो टैक्सोनॉमी यह एक क्या, यह एक ऐसा तरीका है जिसमें हम एनिमल और प्लांट का क्लासिफिकेशन करते हैं स्टडी के लिए। और टैक्सोनॉमी की यूनिट जिसको हम बार बार यूज करते हैं, टैक्सा कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? टैक्सा, टैक्सा, टैक्सा कहेंगे हम। टैक्सा ये वो यूनिट होगा जिसको बार बार यूज करेंगे। और टैक्सोनॉमी को सबसे पहले किसने बताया था? इसको भी लीनियस ने ही बताया था। किसने बताया था? लीनियस। इसलिए फादर ऑफ टैक्सोनॉमी कौन है? लीनियस है। और इन्होंने एक अपनी बुक लिखी थी। लीनियस ने क्या लिखी थी? एक बुक लिखी थी जिसके बुक का नाम है सिस्टेमा नेचुरी। क्या नाम है भाई? सिस्टेमा नेचुरी। उस बुक में लीनियस ने पूरे के पूरे टेक्सोनॉमी को समझाया था। ठीक, तो इस तरीके से हमने पढ़ा कि क्यों हम क्लासिफिकेशन करते हैं। अब हम नेक्स्ट वीडियो में इसके थोड़े से क्लासिफिकेशन के बारे में पढ़ेंगे कि किस तरीके से क्लासिफिकेशन किया गया, तब लगभग चैप-, ये चैप्टर हमारा क्या हो जाएगा, एंड हो जाएगा। ये काफ़ी छोटा चैप्टर है और इम्पॉर्टेंस बहुत है, इसलिए आप लोग अच्छे से पढ़िएगा और अच्छे से समझते रहिएगा और मेरे साथ जुड़े रहिए। मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें, रेड वाला बटन दबा दें, हैं, और पढ़ते रहिए। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।